Hello friends, welcome to S two economic classes. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं chow test के बारे में। तो chow test dummy variable का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है। इस टेस्ट को हम testing structural stability of regression model भी बोलते हैं। तो चलिए chow test के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहले हम जो है इसकी एडवांटेज के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो पहले हम जो मैट्रिक्स में जनरली हमारे chow test जो होता है उसका यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो dummy variable है उसको अप्रोप्रिएट दिखाने के लिए भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है। dummy variable जो टेक्निक है उसको कैसे यूज़ करेंगे, कैसे वो हमारे लिए अप्रोप्रिएट है, तो इन सब चीज़ों के लिए भी हम जो chow test है उसका यूज़ कर रहे होते हैं। अब इसके बाद इसमें जो है dummy variable की क्या एडवांटेज होती हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे होता है कि जो हमारे अलग-अलग regression model होते हैं, देखिए हम जो chow test होता है उसमें regression model, two regression model, इसकी भी बात करते हैं। तो जब regression model की बात की जाती है तो इसमें क्या होगा कि अलग-अलग रिग्रेशन से जो पैरामीटर के वेक्टर, पैरामीटर वेक्टर के जो सब वेक्टर होंगे, ठीक है, कि एक पैरामीटर है उसके क्या है वेक्टर हैं, ठीक है, वेक्टर के फिर सब वेक्टर हैं आगे, तो इनके बीच क्या इक्वलिटी होगी, ठीक है, इन वेक्टर्स के, इन सब वेक्टर्स के बी-, बीच में क्या इक्वलिटी होगी, इस चीज़ को चेक करेंगे किसी हाइपोथीसिस से, ठीक है। जब हम हाइपोथीसिस की टेस्टिंग यहाँ पे करेंगे और इनमें इक्वलिटी जानेंगे तो हमें ये पता लगेगा कि कौन सा जो टेस्ट है वो ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, ठीक है, कि हम जो यहाँ पे कौन सी जो है टेस्टिंग का यूज़ करें, कौन सी हाइपोथीसिस का यूज़ करें, ताकि जो है हम इन dummy variable की, अ, वेक्टर और सब वेक्टर सभी के बारे में जो है उन या उनकी इक्वलिटी के बारे में जान सकें, ठीक है। फिर दूसरा यहाँ पे है कि हाइपोथीसिस में जनरली, अ, जो टेस्टिंग हम जो है यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है, कि जनरली अगर हमें कोई हाइपोथेसिस टेस्ट करनी है तो वहाँ पे हम इसमें कर सकते हैं। इसके अलावा जो regression पैरामीटर होते हैं वो यहाँ पे अलग होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे अलग होंगे लेकिन वो क्या होंगे कि वो जीरो से अलग होंगे, ठीक है, कि अलग होंगे और कांस्टेंट होंगे लेकिन जीरो जो है वो नहीं हो सकते, ठीक है, जीरो से अलग होंगे। तो ये हाँ सिंपली इनका यहाँ पे हमारे chow test का यूज़ था और इसका यूज मेनली structural stability को ही ध्यान में रख के किया जाता है। अब chow test की बात करते हैं तो the Chow test examine the structural stability of regression model. देखो मेन हमने बात यहाँ पे करनी है structural stability की। तो structural stability अगर हमें regression model में लेके आनी होती है तो उस टाइम हम chow test का यूज़ करते हैं। अब structural stability क्या होती है तो उसके लिए स्ट्रक्चरल चेंज को हम जान लेते हैं, ठीक है। तो स्ट्रक्चरल चेंज का मतलब होता है कि जब हमारे जो मॉडल के पैरामीटर्स होते हैं, ठीक है, वो एक टाइम पीरियड के दौरान सेम नहीं रहते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चरल चेंज क्या होगा कि हमारे जो पैरामीटर हैं वो एक टाइम पीरियड के दौरान सेम नहीं है। मान लीजिए इनकम हो गई। तो इनकम क्या है, ईयर वाइज चेंज होती रहेगी। ईयर वाइज मान लीजिए आज आपकी दस हज़ार रुपये है, कल को बीस हज़ार रुपये हो जाती है, ठीक है। इसमें कुछ ना कुछ चेंजेज आते रहेंगे और ये चेंजेज किस कारण आते हैं, तो ये आते हैं हमारे एक्सटर्नल फोर्स की वजह से, पॉलिसी चेंज हो जाती है या फिर कोई गवर्नमेंट अलग एक्शन ले लेती है, कुछ अदर फैक्टर हो सकते हैं, कारण हो सकते हैं, ठीक है। तो इन वजह से क्या होता है कि हमारी जो इनकम हुई, सेविंग्स हुई, तो ये सब चीज़ें चेंज हो जाती हैं, ठीक है। तो उसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल चेंज। तो ये जो स्ट्रक्चरल चेंज अगर हो रहे हैं उस टाइम हम कैसे dummy variable यहाँ पे एग्जामिन करेंगे कि dummy variable वन रखें या ज़ीरो रखें, क्या रखा जाए या dummy variable क्या होगा, तो इसके बारे में हमें chow test बताता है, ठीक है। पहले वो हमारे लिए स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी लेके आएगा, उसके बाद जो है हम dummy variable को यहाँ पे एग्जामिन करेंगे और फिर क्या है अपने मॉडल को आगे प्रोसेसिंग पे लगाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जो मल्टी स्टेप chow test होता है, तो उस प्रोसीजर में हम जो दो regression model होता है, यानी कि टू regression जो मॉडल होता है, उसमें हम कैसे जो है सोर्स ऑफ डिफरेंस का पता लगाएंगे, ठीक है। कि दो हमारे जो है regression model है, दो अलग-अलग regression model हैं, तो दोनों regression model में हमें जो है पता लगाना है कि सोर्स ऑफ डिफरेंस क्या होता है, ठीक है, कि मतलब इन दोनों में डिफरेंस किस कारण है, ये अगर पता लगाना है तो उसके लिए हमें मल्टी स्टेप जो है chow test का यूज़ करना पड़ेगा। और इसके अलावा जो मल्टी स्टेप जो यहाँ पे chow test होता है, इसमें होता है कि हम यहाँ पे देखेंगे कि अब हमारी जो ऑब्जर्वेशन है या मल्टीपल regression है, ठीक है, मल्टीपल जो regression आएंगे या इसके अलावा जितनी भी ऑब्जर्वेशन आएंगी, तो उनमें हम पूलिंग जो टेक्निक है, पोलिंग टेक्निक जो होती है उसका यूज़ करते हैं। अब पोलिंग टेक्निक क्या होती है, पोलिंग टेक्निक का मतलब यहाँ पे ये होगा कि ये पोलिंग टेक्निक, इसका मतलब ये होगा कि कौन सी ऑब्जर्वेशन या किस जो फैक्टर या सब वेक्टर पे जो है हमारी सबसे ज़्यादा जो है बार-बार वही आ रही हैं। मान लीजिए कोई चीज़ है, अ, कोई यहाँ पे हमारे फैक्टर ले लिए हमने ए बी, तो मान लीजिए कि हमारी यहाँ पे दस हमने इक्वेशन बनाई, दस में से आठ इक्वेशन इस पे हैं और दो इस पे हैं, तो हम क्या करेंगे कि हम मानेंगे कि ये जो फैक्टर है ये इसको ज़्यादा यहाँ पे, अ, जो है इसको इफ़ेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो हमें यही पता लगाना था सिंपली कि सोर्स ऑफ डिफरेंस क्या है, कि इनमें किस कारण से डिफरेंस है। तो ज़्यादा अगर यहाँ पे होंगे, पोलिंग का होता है मतदान, मीन्स सबसे ज़्यादा जो है कौन सी ऑब्जर्वेशन आई है, कौन सी यहाँ पे इक्वेशन आई है, तो वो चीज़ किस फैक्टर पे डिपेंड करती है, ये चीज़ें यहाँ पे मैटर करती हैं। तो यहाँ पे क्या होगा कि सोर्स ऑफ डिफरेंस का जो है हम इजीली पता लगा सकते हैं ये देख के कि हमारी पुलिंग टेक्निक यहाँ पे कहाँ काम कर रही है। तो मेनली हमारा जो chow test है वो यही है।
कि हमारी जो स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी होती है उसको रखते हुए हम dummy variable को एक regression model में dummy variable को कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं या कैसे जो है उसको डिफाइन कर सकते हैं। अब इसके बाद हम आपको एक एग्जाम्पल देंगे, एग्जाम्पल से बहुत ही क्लियरली आपको समझाएंगे कि कैसे chow test का यूज़ करके हम जो है dummy variable ले सकते हैं और उसके बाद आगे जो है टेस्ट जो है उसको हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे सिंपल एग्जाम्पल लेते हैं इनकम और सेविंग का। देखिए इनकम भी एक ऐसी चीज़ है जो लगातार चेंज होती रहती है, ठीक है। आज दस हज़ार रुपये, कल बारह हज़ार हो जाएगी, फिर आगे चेंज हो जाती है बीस हज़ार हो जाती है, और सेविंग भी इसके साथ चेंज होती रहती है, ठीक है। मान लीजिए आज आप दो हज़ार बचा रहे हैं, फिर आप दो हज़ार बचा रहे हैं, फिर उसके बाद मान लीजिए यहाँ पे पाँच हज़ार बचाने लग जाते हैं। तो ये क्या है कि चेंज आते रहते हैं। ये किस कारण आते हैं? क्योंकि हमारी स्ट्रक्चरल चेंज होता है, ठीक है। स्ट्रक्चर चेंज होगा, लेकिन जो हमारा chow test है वो इनको ऐसे नहीं लेता, वो इनको लेता है कि ईयर वाइज ले लेगा कि यहाँ पे दो हज़ार से दो हज़ार एक के बीच आपकी इनकम थी मान लीजिए दस हज़ार रुपये, ठीक है। फिर दो हज़ार दो से तीन के बीच में थी आपकी बारह हज़ार, फिर उसके बाद जो है तीन से चार जो है आपकी थी यहाँ पे बीस हज़ार लगा लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद चार से पाँच आपकी हो गई दो हज़ार चार से पाँच आपकी हो जाएगी मान लीजिए बाईस हज़ार, ठीक है। तो chow test क्या कहता है? chow test कहता है कि हम इन चीज़ों को ऐसे नहीं लेंगे, हम यहाँ पे dummy variable लेंगे कि अगर 2003 से 2005 के बीच, ठीक है, 2003 से 2005 के बीच इस टाइम पीरियड के दौरान अगर इनकम आती है, सेविंग आती है, इनकम आती है, तो उसको हम ले लेंगे यहाँ पे dummy variable वन। इसके अलावा जो कुछ होगा, मीन्स इसके अलावा जो भी ईयर होंगे, अदर जो फैक्टर होंगे, अदरवाइज जो है हम क्या लेंगे कि हमारा जो dummy variable है वो यहाँ पे ज़ीरो होगा, ठीक है। कि अगर 2003 से जो है हमारा पाँच के बीच में आता है, ठीक है, तो हम क्या लेंगे, इसको ले लेंगे simply d is equal to one, यानी कि dummy variable वन आएगा। उसके अलावा अदरवाइज क्या लेंगे, d जो हमारा होगा वो ज़ीरो होगा, ठीक है। तो ऐसे chow test क्या होता है कि एक जो स्ट्रक्चरल चेंज आया है उसके अकॉर्डिंग ईयर को डिवाइड कर देता है। ईयर को डिवाइड करने के बाद जो है हमें dummy variable को चूज़ करने के लिए बोलता है कि इसके लिए आप dummy variable वन लीजिए और इसके लिए आप ज़ीरो लीजिए। अब मान लीजिए हमने यहाँ पे इक्वेशन ली है, एक regression इक्वेशन है, कैसे हम उसको निकालेंगे ये देखिए। तो यहाँ पे आ गया alpha one plus alpha two D T, ठीक है, ये dummy variable है, बीटा वन एक्स टी, ठीक है, ये हमारा वेरिएबल्स हैं, फिर उसके बाद बीटा टू डी टी, ये फिर से dummy variable आ गया एक्स टी प्लस में यू टी। अब देखिए dummy variable अगर वन है, अगर dummy variable की वैल्यू वन है तो आप यहाँ पे वन रखोगे, ठीक है, यहाँ भी वन रखोगे तो ये वैल्यू क्या होगी, अल्फ़ा वन प्लस में अल्फ़ा टू प्लस में बीटा वन एक्स टी। इसके अलावा बीटा टू और ये एक्स यहाँ वन रखा तो एक्स टी हो गया, ठीक है, तो ये आपका होगा बीटा टू एक्स टी और जो है म्यू आपका यहाँ पे आ, निकल जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी क्या आ जाएगी, वेरिएबल की dummy variable से आपकी वैल्यू जो है निकल के आ जाएगी कि अगर dummy variable आपका वन है तो आपकी वैल्यू ये रहेगी, ठीक है। इसके अलावा अगर आपका dummy variable ज़ीरो है, dummy variable ज़ीरो होगा तो आपकी वैल्यू यहाँ पे रहेगी अल्फ़ा वन प्लस में बीटा वन एक्स टी, ये वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएगी। इसके अलावा ये वैल्यू जो है ये भी आपकी ज़ीरो हो जाएगी, सिर्फ ये जो है और ये जो है ये दोनों वैल्यू आपकी यहाँ पे रहेंगी। तो ये है आपका chow test, जिसमें हम क्या करते हैं कि स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग अपने dummy variable को यहाँ पे ले लेते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपने मॉडल को आगे प्रोसेसिंग पे लगाते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे मेनली यहाँ पे चार पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। Chow test के अंदर चार पॉसिबिलिटी होती हैं कि हमने सेविंग और इनकम ली है तो क्या-क्या उनमें जो है पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट है हमारी both intercept and slope coefficient are same, कि हमारा यहाँ पे जो इंटरसेप्ट है इसके अलावा स्लोप जो है, हमारे कर्व का स्लोप regression हमने मॉडल लिया ना तो regression लाइन तो बनानी पड़ेगी, तो ये हमारी regression लाइन है। ये कहता है कि इंटरसेप्ट भी सेम होगा और इसके अलावा जो हमारा स्लोप कोफिशिएंट है वो भी हमारा यहाँ पे सेम होगा, ठीक है। तो फर्स्ट केस हमारा ये हुआ और इसका नाम हमारा हुआ कोइंसिडेंट regression, ठीक है। regression लाइन बनाई है जिसमें कोइंसिडेंस डेंस है कि हमारे इंटरसेप्ट और स्लोप कोफिशिएंट दोनों ही बिल्कुल सेम है। फिर उसके बाद जो है हमारे या सेकंड जो है केस आता है, ठीक है, बी पार्ट आता है सेकंड केस, जिसमें हमारा इंटरसेप्ट तो डिफरेंट होता है लेकिन स्लोप कोफिशिएंट सेम होता है, ठीक है। देखिए इंटरसेप्ट अलग अलग है लेकिन दोनों का बिल्कुल सेम है, दोनों regression लाइन जो है वो बिल्कुल सेम है, यानी कि स्लोप क्या है, स्लोप बिल्कुल सेम होगा, ठीक है, स्लोप सेम होगा और इसके अलावा सिर्फ आपका जो इंटरसेप्ट यहाँ पे होगा वो हमारा अलग होगा, जिसको इन्होंने नाम दिया है पैरेलल regression, ठीक है। एक कोइंसिडेंट regression, एक हमारा पैरेलल regression. इसके बाद हमारा आता है थर्ड।
केस यहाँ पे सी, ठीक है, थर्ड केस सी आता है इंटरसेप्ट सेम और स्लोप डिफरेंट। स्लोप कोफिशिएंट क्या होगा, डिफरेंट होंगे, लेकिन हमारा जो इंटरसेप्ट है वो बिल्कुल सेम होगा। देखो दोनों के इंटरसेप्ट बिल्कुल सेम है, लेकिन यहाँ पे रिग्रेशन लाइन एक ही पॉइंट से जाते हुए अलग अलग स्लोप में बनी हुई है, ठीक है, एक थोड़ी नीचे है एक ऊपर है, स्लोप डिफरेंट हो गया, तो यहाँ पे स्लोप डिफरेंट होगा और आपका जो इंटरसेप्ट है वो बिल्कुल सेम होगा। तो इस सिचुएशन को हम बोलते हैं कंकरेंट रिग्रेशन, ठीक है। तो ये हमारा कहलाएगा कंकरेंट रिग्रेशन। फिर इसके बाद डी पार्ट आता है। डी पार्ट में हमारा होता है कि जो इंटरसेप्ट होगा, ठीक है, इंटरसेप्ट क्या होगा, वो हमारा डिफरेंट होगा, इसके अलावा स्लोप कोफिशिएंट डिफरेंट होगा, यानी कि दोनों ही चीज़ें, यानी कि जो हमारा स्लोप कोफिशिएंट और इंटरसेप्ट है दोनों ही बिल्कुल डिफरेंट होंगे। देखिए यहाँ पे स्लोप सॉरी इंटरसेप्ट भी डिफरेंट है, इसके अलावा दोनों लाइन के जो स्लोप हैं वो भी हमारे डिफरेंट होते हैं। तो जब दोनों चीज़ें डिफरेंट होंगी, इंटरसेप्ट और स्लोप दोनों डिफरेंट हैं, तो इस सिचुएशन को हम बोलते हैं डिसिमिलर रिग्रेशन, ठीक है। तो chow test जो है इन चारों सिचुएशन में जो है यहाँ पे काम करेगा और हमें जो है मॉडल के बारे में बताएगा। तो ये था हमारा कम्प्लीटली chow test, जिसमें हमने सिर्फ बात की है कि हम स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी को रखते हुए कैसे जो है dummy variable को डिसाइड करेंगे और अपने regression model को या रिग्रेशन जो लाइन है कैसे ड्रॉ करेंगे और उस मॉडल को कैसे प्रोसेसिंग में लेके आएंगे। Thank you. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.